आज का वीडियो थोड़ा सा तकलीफदायक हो सकता है मेरे लिए। देखिए, आपने सभी एक चीज नोटिस है, मैं मैंने अपने ज़्यादा यार
ये डाल दूँगा।
सॉरी, मतलब एक्साइटमेंट में पता नहीं कौन सी भाषा डेवलप कर ली थी मैंने, बट the point is कि देखिए, बोलने का मतलब ये था मेरा कि आपने एक चीज नोटिस किया रहेगा कि जो प्रो वर्जन होते हैं ना apple के, मतलब प्रो सीरीज, उसको मैं अपने चैनल पे कवर नहीं करता हूँ, ठीक है। एंड uh, मुझे ना मतलब कहीं ना कहीं लगता है कि यार प्रो थोड़ा सा इनकम्प्लीट सा फोन है। मतलब देखिए, ये मेरा राय है, डेफिनेटली आप और मैं, हम दोनों की सोच पूरी अलग हो सकती है। अब प्रो बनाया गया है और प्रो बिकता भी है, तो यानी कि इसके यूजर भी उस तरीके के होंगे, राइट। सो देखिए, सबसे पहले मैं आपको ना सब कुछ बताता हूँ खुल के। उसके पहले हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राहुल, आप सभी का स्वागत है मास्टर मीडिया के चैनल पे। Let's begin the video. पहले तो मुझे ये बताइए कि इसका स्किन आपको कैसा लगा। वैसे मुझे काफी ज्यादा कमाल का लगता है ना, I am a big fan of Goku यार, बचपन की याद है। वैसे इसका बेजल देखिए ये समझ जाओगे कि ये जो है ना ब्लैक कलर में है, ये जो है बेस वन ट्वेंटी एट जी वाला वेरिएंट है। वेल, इस डिवाइस को लेने के लिए मेरे पास जो है OnePlus का एट टी था, उसको मैंने एक्सचेंज किया एंड ये फोन तकरीबन मुझे सिक्सटी टू थाउजेंड का मिला। बट ये फोन को भी मैंने कोई नया परचेस नहीं किया है, इसका वारंटी भी इसी महीने के नवंबर को खत्म हो जाएगी। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि मैं इतना ज्यादा कंफ्यूज क्यों हूँ इस फोन को लेके, मतलब 14 pro को लेके। वेल देखिए, ये मेरा प्राइमरी डिवाइस है जो कि है iphone का 14 pro max एंड ये जो फोन है इसको मेरा भाई चलाता है जो कि है iPhone 14 pro. Well देखिए, दोनों फोन ही लगभग पूरे सेम है, सारे फीचर्स के साथ आते हैं, बट दोनों के बीच में डिफरेंस जो है वो साइज का है एंड डिस्प्ले साइज का बेसिकली। अब यहीं पर मेरा कंफ्यूजन ज्यादा बढ़ जाता है कि इस फोन को लेने का मेन मोटिव क्या होगा। मुझे दो बड़े रीजन इसमें दिखते हैं। सबसे पहले, जिनके पास 14 pro max का पैसा नहीं है वो थोड़े पैसे बचा के वही फीचर्स 14 pro में परचेस कर सकते हैं, या दूसरा ऐसे यूजर्स भी है जिनको बड़े फोन लेना ही नहीं है, उनको सारा का सारा हाई फीचर छोटे फोन में चाहिए। अब देखिए, एक प्रॉब्लम जब इस फोन को मैंने अपने हाथ में लिया तो मुझे इंस्टेंटली ट्रिगर हुआ, वो ये है कि इसका जो ये स्टेनलेस स्टील वाला फ्रेम है ना, ये कहीं ना कहीं अभी आपको अनकंफर्टेबल फील बहुत ज्यादा करवाता है। अब आप में से कुछ लोग ये भी बोलोगे कि तो भैया तेरा 14 pro max कौन सा अलग डिजाइन के साथ आता है, बट आप एक बात को ध्यान से समझिए कि 14 pro max जो है ना वो वैसे भी आपको मजबूर करता है दो हाथों से यूज करने पे, लेकिन ये जो फोन है ना ये इतना ही कॉम्पैक्ट है कि आप इसको एक हाथ से भी यूज कर सकते हो। बट प्रॉब्लम ये है कि इसका जो ये बॉक्सी डिजाइन है ना, ये आपको कहीं ना कहीं ना अनकंफर्टेबल बहुत ज्यादा फील करवाता है। अब दूसरा प्रॉब्लम इस डिवाइस पे मैंने जो नोटिस किया वो है इसका वेट इशू। 216 ग्राम का जो ये फोन है ना, लगभग आपको थोड़ा सा हैवी फील करवाएगा। अब देखिए, यहाँ पर कोई भी अगर छोटा फोन खरीदता है ना तो ऑब्वियसली वो फोन छोटा होता है, बैटरी छोटी होती है, डिस्प्ले छोटा होता है, तो कहीं ना कहीं फोन को भी हल्का होना चाहिए, जो इन this case apple में नहीं है। एंड आपको पता नहीं है पर 216 ग्राम भी काफी ज्यादा हैवी होता है एंड एक हाथ में यूज करने पर ना काफी लॉन्ग रन पे आपको थोड़ा सा पेन भी देता है। ऑलराइट, अभी देखिए इस डिवाइस का छोटा डिस्प्ले होना इस फोन का कहीं ना कहीं बेनिफिट भी आपको देता है। अब देखिए कंटेंट तो इसमें बड़े-बड़े दिखेंगे नहीं क्योंकि डिस्प्ले साइज सिर्फ 6.1 इंच का है। बाय the way ये एक ओलेड पैनल है 120 हर्ट्स के साथ, ठीक है एलटीपीओ की टेक्नोलॉजी मिलती है, यानी बैटरी एफिशिएंट काफ़ी ज़्यादा होगा। बट बेनिफिट की जहाँ तक बात आती है ना, वो ये है कि छोटा फ़ोन होने का फ़ायदा ये भी है कि आपको जो है ना पिक्सल्स में ना ज़्यादा डिफरेंस देखने को मिल जाएगा किसी भी एक बड़े फ़ोन से। एग्जांपल के तौर पे ये एक 6.1 इंच का डिस्प्ले और मेरा iphone का 14 pro max 6.7 इंच के डिस्प्ले के साथ आता है। बट अब दोनों को साइड बाय साइड कंपेयर करोगे तो आपको पिक्सल्स में ना 6.1 इंच वाला ज़्यादा शार्पर इमेज प्रोड्यूस करके शो करेगा। ये एक बेनिफिट आपको देखने को मिलेगा एंड आपको लगेगा कि आप एक्चुअल में ना फुल एचडी पे नहीं 4K में कंटेंट देख रहे हो। बाय the way दोस्तों, ये डिवाइस पे आपको 2000 निट्स का जो है ना पीक ब्राइटनेस मिलता है, जिसका मज़ा आप आउटडोर पे या फिर एचडीआर कंटेंट पे ले सकते हो। एंड ये बहुत ज़्यादा ब्राइट है भाई इस छोटे से डिस्प्ले के लिए। वेल, एक और चीज़ जो डिस्प्ले पे मुझे थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट लगता है वो इसका ये नॉच है। अब ये नॉच बिल्कुल नया है ना अपने आपको बता दें कि भैया हम प्रो वाले सीरीज़ वाले बंदे हैं है ना? बट तो दिक्कत यह है कि ये जो डिवाइस है 14 pro max जो है ना दोनों का नॉच के साइज़ बिल्कुल ही सेम है। तो अब छोटा डिस्प्ले है और उस पर अगर इतना बड़ा नॉच दिख जाए ना तो आपका ध्यान आधे से ज़्यादा ना नॉच पे रहने वाला है। एंड कभी कभार ये नॉच कॉलिंग पे या रिकॉर्डिंग पे या कुछ भी करने पे ना काफ़ी बड़ा हो जाता है, ठीक है? इसका यूज़ काफ़ी बढ़िया तो है, लेकिन छोटे डिस्प्ले पे ना फिर आपका ध्यान बहुत ज़्यादा ना भटकता है। अभी यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बता दूँ कि डिस्प्ले भले ये सैमसंग से लेता हो, लेकिन इनकी डिस्प्ले क्वालिटी सैमसंग से फार बेटर होती है। यानी कि अगर इसमें आप कंटेंट कंज्यूम भी करते हो ना तो इसका जो कलर बैलेंस है ना वो रैंक वन पे आता है मेरे हिसाब से पूरे mobile इंडस्ट्री की बात कर लूँ। वेल इस डिवाइस पे फ़िलहाल हम गेमिंग इतना नहीं करते हैं but apart from gaming online content consume करना पोस्टिंग करना रिकॉर्डिंग करना, सब हम लोग इस डिवाइस में करते हैं। एंड उसी पे हमें तकरीबन 10 घंटे का जो है ना मिल जाता है स्क्रीन ऑन टाइम एंड अगर आप बहुत ही ज़्यादा हैवी यूज़र हो तो आपके चार से लेके छह घंटे का आराम से आपको जो है ना बैटरी लाइफ मिल जाएगा इस पे। अब देखिए एक फनी बात यह है कि इस डिवाइस की जो बैटरी एमएच कैपेसिटी उसको सुन के आप हंस दोगे। 3200 एमएच में ये डिवाइस अगर 10-10 घंटे आपको बैटरी लाइफ दे तो आपको हँसी नहीं आएगी तो क्या आएगी। अब ये जो टेक्नोलॉजी है ना भैया apple ही कर सकता है और apple को पता है कि ऑप्टिमाइजेशन क्या होता है। अब मुझे नहीं लगता कि ऐसा ऑप्टिमाइजेशन एंड्रॉइड आने वाले दो या तीन साल में भी कर पाए जो apple इतने टाइम से करते आ रहा है। वहीं पर चार्जिंग टाइम की बात करूँ तो ये जो डिवाइस है तकरीबन एक घंटा चालीस मिनट ले लेता चार्ज होने में। बट यहाँ पर एक कैच है, ये कैच है कि ये जो फ़र्स्ट एटी परसेंट तक जो चार्ज है ना काफ़ी ज़्यादा फास्ट करता है, लाइक तकरीबन फिफ्टी मिनट्स के एक घंटे के आसपास में वो हो जाता है चार्ज। लेकिन उसके बाद 80 से लेके जो आपका रेस्ट मतलब जो 20 परसेंट बचता ना, उसको ये काफी ज्यादा टाइम लेता है चार्ज करने में। अब मैं आता हूँ उसके परफॉर्मेंस सेक्टर में, यहाँ पर मुझे आपको बोलना क्या ही है। देखो आप सभी जानते हो ए सिक्सटीन apple का बहुत ही ज्यादा पावरफुल चिप है एंड इसमें आपको छह जीबी का रैम मिल जाता है हमारे 14 pro में। बट एक छोटा सा प्रॉब्लम ये है कि जब भी कोई एंड्रॉइड अपने फ्लैगशिप फोन को निकालता है ना, जब वो हीट होता है ना, तो लोग उसकी कुछ ज्यादा ही बदनामी करते हैं। लेकिन apple के साथ भी ये होता है, पर लोग उस पर इतना ध्यान क्यों नहीं देते। पॉइंट यह है दोस्तों कि ये डिवाइस भी गर्म होता है, सिर्फ ये नहीं, मेरा 14 pro max भी बहुत ज्यादा गर्म होता है थोड़े से ही ज्यादा गेमिंग करने पे, बिकॉज आप जानते हो ये पूरा फोन ही लोखंड का बना हुआ है, तो हीट बहुत ही जल्दी ये ऑब्जर्व करता है एंड उसी के साथ आपको हीट भी काफी ज्यादा फील भी होता है। अभी ये कोई बोलना नहीं, अनपढ़ यूट्यूब लोखंड बोलता है, मस्ती में बोला। अगर आप एक हैवी यूजर हो, बहुत ज्यादा गेम खेलते हो, तो आपको एसी में या फिर डायरेक्ट फैन के अंडर ही सारा काम करना पड़ेगा। रॉ में तो आप बिल्कुल भी नहीं कर सकते, वरना आपका फोन बहुत ज्यादा थ्रोटल भी कर देगा और साथ ही साथ इसका जो ब्राइटनेस है ना वो 50% से शायद और भी नीचे ड्रॉप हो जाए। पर क्या इसमें bgmi में 90 एफपीएस का सपोर्ट मिलता है? तो ठेंगा नहीं मिलता भैया। इसमें आपको सिर्फ नॉर्मल अपना एच डी पे अपना एक्सट्रीम तक का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब एच डी आर पे एक्सट्रीम का ऑप्शन मिल जाता है। तो मैंने यहाँ पर गेम प्ले किया है, 60 एफ पी एस इसके लिए है ही क्या, हलवा बनाने का काम है भैया, ये तो ऐसे ही चल जाएगा। तो यहाँ पर कोई लैग नहीं, कुछ नहीं, कंटिन्यू 60 एफ पी एस आराम से चलता है, 1% भी लैग नहीं देता है। कितना भी हॉट ड्रॉप मारो, कितना भी कहीं चले जाओ, शैनॉक पे उतर जाओ, कुछ भी कर लो भैया, इसको कुछ फर्क नहीं पड़ता। सो परफॉर्मेंस सेक्टर में कोई दिक्कत नहीं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको थोड़ा सा और कॉम्पैक्ट फोन मिल जाए ना, पर बेहतर वीडियो और कैपेसिटी के साथ, तो वो डेफिनेटली ज़्यादा प्रीफर करेंगे। यानी कि छोटा सा ये फोन आपको काफ़ी बेहतर वीडियो क्वालिटी निकाल के दे सकता है, जो बहुत ही बहुत ही अच्छा प्रेफरेंस होगा एज अ व्लॉगर कैटेगरी के लोगों के लिए। एंड आप सभी जानते हो कि अभी तक का वन ऑफ द बेस्ट, मतलब एकदम खतरनाक वीडियो क्वालिटी सिर्फ और सिर्फ आपको iphone के 14 pro max में मिलता है। Same to same video quality आपको iphone के 14 pro में भी मिल जाता है। मजा आ जाता है यहाँ पर, मतलब सच बता रहा हूँ, व्लॉगिंग के लिए बेस्ट है। वैसे कैमरा सेटअप की बात करूँ तो इस बार चेंज किया, 48 मेगापिक्सल इसमें भी मिल जाता है। लास्ट जनरेशन में 12 था, इस बार 48 मेगापिक्सल प्लस 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, फिर उसके बाद 12 का अपना टेलीफोटो, फ्रंट भी आपको जो है 12 मिल जाता है। बट एक चीज हमेशा मैं डिसअपॉइंटमेंट हूँ apple के प्रोडक्ट्स को लेके, वो है इसका फोटो का प्रोसेसिंग। मुझे इतना अच्छा कभी नहीं लगाया आज तक, सच बता रहा हूँ। ठीक है, नाइट में इसका जलवा जो है ना बहुत मस्त चलता है, मतलब फोटोज बहुत ही अच्छे से निकलता है नाइट में। ठीक है, नॉइस लेवल काफी कम होता है, काफी अच्छा जो है ना ब्राइट इमेज प्रोड्यूस करता है। बट पंगा आता है इसके डे लाइट पे। डे लाइट पे ना ये हमेशा फेल होता है। मैं किसी भी एंड्रॉइड फोन को उठा लूँ, सस्ते सस्ते एंड्रॉइड फोन को उठा लूँ जो तीस पैंतीस हजार के भी आते हैं ना, उनसे भी ना iphone का 14 मार खा जाता है। अब आप बोलोगे राहुल तू क्या बात कर रहा हो, तो मैं प्रैक्टिकल बात कर रहा हूँ। अभी आपके सामने मैं एग्जांपल लगा दे रहा हूँ। देखिए एक वीवो का फोन है यहाँ पर मेरे पास, और एक ये रहा अपना iphone का 14 pro max. आप देखिए ये प्रोसेसिंग में कौन बेटर है। यहाँ पर सब्जेक्ट को छोड़िए, बैकग्राउंड की तो वाट लगा दी गई है। सो, ऐसे कुछ कांड है ना जो एप, जो apple आज तक सीख नहीं पाया। तो ये चीज अगर apple इंप्रूव कर देना तो अच्छा रहेगा। पॉइंट ये है कि इसका जो एचडीआर या फिर डायनेमिक शॉट्स जो है ना वो इतने इंप्रेसिव नहीं है। बाकी फ्रंट कैमरा ब्लॉगिंग या फिर फोटो फोटो खींचते हो तो उसमें का जो क्वालिटी है ना वो ठीक ठाक है, डिसेंट है। बैक कैमरा जैसा नहीं है, बट फ्रंट कैमरा से भी काम चल जाएगा। हालांकि इतना खास मुझे लगता नहीं, बट काम चलाने लायक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इस छुटकू में आपको जो है डुअल स्टीरियो स्पीकर का भी मजा देखने को मिल जाता है। एंड ये दोनों जो है ना 50-50 के साथ डिवाइड होते हैं, ईयर पीस पे 50, नीचे बॉटम फायरिंग स्पीकर पे 50। बट यहाँ पर इसका जो स्पीकर है ना वो बहुत ज्यादा लाउडनेस नहीं है, मतलब लाउड थोड़ा सा मिसिंग है, बट क्वालिटी अगेन एकदम सेम है 14 pro max जैसा, यानी काफी अच्छे बीट्स, काफी अच्छे ट्यून्स एंड इंस्ट्रूमेंट्स एंड काफी अच्छे वोकल वॉइस इसमें से निकल जाते हैं। वेल, बाकी कनेक्टिविटी में सारे बैंड्स के साथ डुअल बैंड वाईफाई सब कुछ मिल जाता है, कनेक्टिविटी में कोई भी इशू नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैं सीधा आगे आपको लेके चलता हूँ। एंड फिर उसके बाद इसका face id आ जाता है जो कि सही है, मतलब सभी apple के डिवाइसेस में होता है, बहुत ही अच्छा एक्यूरेट तो काम करता है।
I think कुछ अपग्रेड की जरूरत है, काफी टाइम से एक सेम अपने को सिक्योरिटी मिलते आ रहा है इतने टाइम से। अब लास्ट में दोस्तों इसके यूआई के बारे में मैं बात करता हूँ। अब इसको मैंने लेट इसलिए कवर किया बिकॉज इसमें कल एक अपडेट आया था, तो उसको थोड़ा सा समझने में टाइम लगा, लगा कि शायद कुछ नया बग्स या कुछ नई चीज़ें आए उसको समझने में, बट ऐसा कुछ है नहीं। सो बेसिकली इसमें अभी फिलहाल जो है 16.4.1 ब्रैकेट में ए वाला वर्जन चल रहा है, ठीक है। अब ये जो वर्जन है दोस्तों ये same to same previous version जैसा, ये खाली सिक्योरिटी को थोड़ा सा एनहेंस किया गया, दैट्स ऑल। सो अगेन अपने को जो है ना वही टच टू पिन मतलब पीएनजी वाले में फोटो को कन्वर्ट करना हो गया, ठीक है। फिर शेक टू अंडू वाले जैसे फीचर्स हो गए, या फिर किसी भी वीडियो में या फिर किसी भी फोटोज का कोई भी टेक्स्ट को कॉपी करना हो गया, तो ये सारी चीज़ें तो apple में थी। अब apple में जैसे आप यूजुअली आप Instagram में कुछ अगर रील्स पोस्ट कर रहे हो या फिर आप कोई फोटो पोस्ट कर रहे हो तो हाई क्वालिटी में प्रोसेस होके पोस्ट होना, ये सारी चीज़ें एज एज इट इज़ है। और ये पता नहीं, मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लगता है कि एंड्रॉयड आज तक इस चीज़ को अचीव क्यों नहीं कर पाया, जबकि apple ये चीज़ को तीन या चार साल से या उससे पहले से करते आ रहा है। एंड दोस्तों ये कुछ ऐसा मेजर रीज़न है ना जिसकी वजह से आज भी लोग जो है ना apple को प्रेफर करते हैं। एंड कंटेंट क्रिएटर वाले जो है ना लोग वो apple छोड़ के एंड्रॉइड पे बिल्कुल भी नहीं जाते। मैं खुद नहीं जाता हूँ, मैं खुद ही 14 pro max में चिपका हूँ। चलिए लास्टली अभी आपको बता दो कि आपको ये डिवाइस लेना चाहिए या नहीं। तो देखिए भाई बहुत सिंपल बात है, मैंने आपको बहुत ही जल्दी क्लियर कर दिया कि अगर आप फर्स्ट टाइम किसी छोटे फ़ोन पे जा रहे हो तो शायद आपको बहुत चीज़ें इसमें इरिटेट कर पाए, जैसे इसका डिस्प्ले साइज तो अलग बात है, लेकिन इसका जो नॉच है ये भी थोड़ा सा आपको इरिटेट करेगा। लेकिन ओवरऑल अगर आप पहले से ही कोई छोटे फ़ोन यूज़ करते आ रहे हो, फॉर एग्जाम्पल अगर आप, आप समझ लो 11 पे हो या 12 पे हो, अब आप अपग्रेड करना चाहते हो प्रो सीरीज पे, तो डेफिनेटली आपके लिए एकदम मस्त चीज़ होने वाला है, बिकॉज नए फीचर्स के साथ अच्छी battery life, high refresh rate display उतने छोटे साइज में 6.11 में आपको iphone के 14 pro में मिल जाएगा। एंड इसकी बैटरी लाइफ इसका ना एक्स्ट्रा ऐसा कांड है ना जो इस फोन को वन ऑफ द बेस्ट बनाता है। सो प्रोडक्ट को दोस्तों मैंने यहाँ पर टैग कर दिया है, आप जाके यहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पर लिंक खुल जाएंगे, उससे आप बारी बारी चेक करना, जहां पर आपको डिस्काउंट मिले वहां से भी परचेस कर सकते हो। सो तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में, टेक केयर, ध्यान रखिएगा, बाय बाय।